Hi everyone, welcome to my channel Shinny Roops. मेरा नाम है रूपा। आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी castor oil को एक्सट्रीम Hair growth के लिए इस्तेमाल करने के और भी तीन तरीके, और उसको जानने के लिए इस वीडियो को आगे देखते रहिए। सो गाइस, ये जो वीडियो है ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मनीषा जी ने मुझे बहुत टाइम पहले रिक्वेस्ट किया था कि ऐसा कोई वीडियो आप शेयर करें जिसमें castor oil को इस्तेमाल करने के और भी तरीके हमारे सामने आए। तो मुझे थोड़ा सा टाइम लगा वीडियो को बनाने में, और ये जो तीन तरीके हैं ये भी काफ़ी इफ़ेक्टिव तरीके हैं और इनको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे ये काफ़ी आसान है, तो चलिए एक एक करके जानते हैं क्या है वो तीन तरीके। सो गाइज़, मैं तीन डिफरेंट तरीके बताऊंगी और ये तीन तरीके के बालों के प्रॉब्लम से रिलेटेड होंगे। तो सबसे पहले तरीका जो है ये बेसिकली उन लोगों के लिए है जिनके बाल बहुत ज़्यादा रूखे हैं, जिन्होंने रिसेंटली बालों में रीबॉन्डिंग और स्ट्रेटनिंग किया हुआ है और बालों में कंघी करते ही बहुत सारे बाल टूट रहे हैं, फ्रीजीनेस का प्रॉब्लम है। ये रेमेडी उन लोगों के लिए है। और इसके साथ अगर उनका हेयर फॉल भी हो रहा है तो वो इसको ट्राई ज़रूर करें। इसके लिए आपको लेना है ताज़े ताज़े एलोवेरा के पत्ते और इनमें से आप जेल को कलेक्ट कर लीजिए। इसके साथ आपको मिलाना है एक छोटे चम्मच का एक चम्मच castor oil और फाइनली इसके साथ आपको मिलाना है शहद। अगर आपके बाल लंबे हैं तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में लीजिए और अगर आपके बाल छोटे हैं तो कम क्वांटिटी में लीजिए। इसके बाद इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले और अगर आपको इसको एकदम लोशन फॉर्म में करना है मिक्स तो आप इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिए। मैंने इसको हाथों से मिक्स किया है तो इसका कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके का है। इसके बाद आपको अपने scalp को सेक्शन कर लेना है, बालों को scalp में अच्छे से सेक्शन कर लीजिए और उसके बाद सबसे पहले इसको आपको scalp में बड़ी ही अच्छी तरीके से लेप की तरह लगा लेना है। उसके बाद जो बचेगा उसको आप अपने बालों में बहुत अच्छे तरीके से लगाइए, एकदम ऐसे लगाइए जैसे चंपी करते हैं हम लोग बालों में ना तेल से, कुछ उस तरीके से आपको इसको बालों में और scalp में लगाना है। और इसको लगाने के बाद करीबन 40 मिनट रखिए और उसके बाद बालों को शैम्पू करके धो दीजिए। सो गाइस, चलिए देखते हैं दूसरा तरीका। और ये रेमेडी उन लोगों के लिए है जिनको स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम है, बालों में दो मुँहे बालों का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है और उसके साथ साथ बाल झड़ भी रहे हैं। तो स्प्लिट एंड और बाल झड़ना ये इन लोगों के जिनको हो रहा है उनके लिए ये वाला रेमेडी है। इसके लिए आपको लेना है एक यॉक, मतलब अंडे का जो हल्दी वाला पोर्शन है उसको आप ले लीजिए। इसके साथ हमें लेना है castor oil एक छोटा सा चम्मच और इसके साथ हमें लेना है शहद एक छोटा चम्मच और इनको अच्छे से मिक्स कर ले। अगर आपकी बालों का लेंथ बहुत बड़ा है तो आपको दो तीन अंडे का यॉक लेना पड़ेगा और उसके साथ castor oil की मात्रा भी आपको बढ़ानी पड़ेगी और Honey की मात्रा भी आपको बढ़ानी पड़ेगी। ये आपके बालों के लेंथ के हिसाब से आप ले लीजिए और इनको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अपने स्कैल्प में अच्छे से लगाइए। सबसे पहली प्रायोरिटी हमारी स्कैल्प होगी और उसके बाद जो बचा कुचा रहेगा वो हम अपने पूरे बालों में लगाएंगे और बालों में, बालों के एकदम नीचे लगाएंगे जहाँ पे स्प्लिटन बहुत ज़्यादा होते हैं। और इसको भी लगा के आप करीबन 40 मिनट रखिए और उसके बाद इसको धो दीजिए। इसको करिए, आपके बालों में स्प्लिटन का जो प्रॉब्लम है वो भी धीरे धीरे दूर हो जाएगा। और गाइस फाइनल जो हेयर रेमेडी मैं बता रही हूँ castor oil का, ये हर किसी के लिए है, लेकिन उन लोगों के लिए स्पेशली है जिन लोगों के बालों का ग्रोथ एक टाइम के बाद थम जाता है और बाल ग्रो ही नहीं करते हैं और सामने की तरफ अगर आपके बाल खाली हो रहे हैं तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और इसके लिए हमें लेना है चावल। चावल को आप धो लीजिए और धोने के बाद चावल को पानी में भिगो के दो दिन रख दीजिए। दो दिन बाद चावल को पानी से अलग कर लीजिए और उस पानी को एक स्प्रे बॉटल में डाल दीजिए। उसके साथ आप छोटे चम्मच का एक चम्मच castor oil डाल दीजिए और उसको अच्छे से शेक कर लीजिए। इसके बाद ये जो लोशन बनेगा इसको आप अपने स्कैल्प में लगाइए और बालों में भी लगाएं। जब भी आपको टाइम मिले उस समय तो आप इसको लगाएं ही लगाएं और उसके साथ जब आप शैम्पू करें, शैम्पू करने से एक घंटा पहले बालों में और स्कैल्प में एकदम बड़े ही अच्छे तरीके से लगाइए। ऐसे करके लगाइए जैसे लगे कि आपके बाल पानी से अभी अभी आपने भिगो लिया है, कुछ इस तरीके से आपको इसको लगाना है। और इसको रख देना है कम से कम 40 मिनट तक। नॉर्मली आप इसको लगाते लगाएंगे घर पे तो रात में लगाइए, दिन में लगाइए, कभी भी लगाइए, लेकिन शैम्पू करने से पहले जब आप लगाएंगे तो जैसे हम तेल से चंपी करते हैं कुछ उस तरीके से इसको आपको अपने स्कैल्प में और बालों में लगा के करीबन 40 मिनट रख देना है और उसके बाद शैम्पू करके धो दीजिए। तो गाइज़ ये थे तीन तरीके castor oil को इस्तेमाल करने का और ये इफ़ेक्टिव तरीका है। अगर आप बहुत फास्ट बालों की ग्रोथ चाहते हैं तो इनमें से कोई भी तरीका इस्तेमाल करें और सिम्टॉम अगर आपको मैच करता है तो सिम्टॉम के हिसाब से आप रेमेडी को चूज़ कीजिए और अपने ऊपर अप्लाई कीजिए। और मेरे साथ अपना प्लीज़ इंपॉर्टेंट फीडबैक ज़रूर शेयर करें। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। मैं वेट करती हूँ आप लोगों की फीडबैक का। सो, ये वीडियो था आज का castor oil को इस्तेमाल करने का। Hope you have enjoyed this video. Thanks for watching और वीडियो को शेयर भी करें। आज के लिए बस इतना ही। बाय।